नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बात करें महिलाओं की तो आज देश में कोई भी ऐसा क्षेत्र नहीं जहां पर महिलाएं कंधे से कंधा मिलाकर पुरुषों के साथ नहीं खड़ी हैं। अंतरिक्ष, अंतरिक्ष से लेकर आईएएस, आईपीएस, अगर बात करें हर क्षेत्र में महिलाओं ने अपनी कामयाबी का लोहा मनवाया है। आज भी हमारे समक्ष एक ऐसी महिला है जो वरिष्ठ पत्रकार हैं, पर जम्मू से नहीं बल्कि ये कहेंगे Delhi दिल वालों की है, जो कि editor in chief है desire news group Delhi से। इनसे बातचीत करेंगे आखिर किस तरह से हाँ, समाज में जो सोच है बदल रही है। जहां पर एक वो समय था जब महिलाओं को किसी भी क्षेत्र में, अगर बात करें मॉडलिंग के क्षेत्र में या कहीं एक्टिंग के क्षेत्र में, इतनी तरीके से उन्हें सक्षम नहीं किया जाता, आगे आने की अनुमति नहीं होती। ये डर रहता था समाज क्या कहेगा, पर कहीं ना कहीं आप बदलाव के कारण महिलाओं ने हर क्षेत्र में अपनी कामयाबी का लोहा मनवाया। चलिए Samridhi, Samridhi Bhatnagar जी, आपका सबसे पहले जम्मू में बहुत बहुत स्वागत है और हमारे चैनल पर।
Thank you so much ma'am, thank you so much.
किस तरह से लेती हैं कि वाकई लग रहा है कि देश बदल रहा है, सोच बदल रही है, जिस तरह से महिलाएं आगे बढ़ रही हैं, आप किस तरह, आप भी एक वरिष्ठ पत्रकार हैं, editor in chief हैं, किस तरह से इन सारी बातों को लेती हैं?
देखिए, जब मैंने इस धरती पे जन्म लिया था तब मैं अकेली बेटी थी अपने घर में और बड़े चाव से मुझे, जब मैं आई थी तो मेरा स्वागत हुआ था।
जी।
तो मैंने जो अपनी चाइल्डहुड देखा है वो कभी भी अपना चाइल्डहुड ये नहीं देखा कि लड़कियों को क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। इवन हमारे घर में भी महिलाओं का यही है कि महिलाओं को काम करना है, बाहर निकलना है और उनको काम करना है।
जी।
तो मुझे तो ये चीज़ें जब मैं बड़ी हो गई, जब मैं समाज में देखने लगी तो मुझे लगा अरे क्रिटिसिज्म बहुत है महिलाओं को लेके। मैं, मेरी तो मदर वर्किंग, मेरी तो नानी वर्किंग, मेरे तो परिवार में सारे वर्किंग था। और बल्कि मैं खुद, हमारे ये था कि अगर आप वर्किंग नहीं है तो आपको एक अपना हस्बैंड या अपने फैमिली के अलग आपका भी एक सोशल आइडेंटिटी होनी चाहिए। तो हम लोग इस माइंडसेट से हम लोग अपब्रिंगिंग हुई है हमारी, because I belong to a Kayastha background.
Okay.
But slowly and steadily जैसे ही हम आए समाज में देखने लगे बहुत नज़दीक से, तो देखने लगे अरे भ्रूण हत्या हो रही है, लड़कियां पैदा हो रही हैं, पहले उनको, उनको मार दिया जाता है, पहले ही चेकिंग कर दी जाती है। लोग मेरे, मैं भी दो बेटियों की माँ हूँ, तो मुझसे कई बार लोगों ने आके बोला कि भाई अरे एक लड़का हो जाता तो अच्छा था। But I am a very proud mother because I, मैं तो women empowerment को आगे बढ़ाती हूँ, तो मैं तो बड़ी खुश हूँ। बल्कि मैं अपनी बेटियों को भी यही शिक्षा देती हूँ कि आपको आगे बढ़ना और समाज में अपना पॉजिटिव वे से योगदान करना है। I think सारी महिलाओं में बहुत सक्षम है, तो नारी शक्ति कोई कमजोर तो है नहीं, और नारी शक्ति को तो इतना बड़ा वरदान मिला है कि वो एक जन्मदाता होती है। तो मुझे लगता है जब ऊपर वाले ने हमें एक स्पेशल चीज से नवाजा है तो ये समाज हमें इस तरीके से क्यों बातें करता है। मेरे हिसाब से सब लोग, जो मैं लेडीज को मोटिवेट, आप देखिए गांव में जब कोई औरत काम करती है तो वो ये देखती है कि मेरे पास वाली घर में झाड़ू पोछा बर्तन कर रही है, तो उससे उसका कंपैरिजन होता है, अच्छा घर में काम करती नहीं करती। हम जब अर्बन एरियाज में आ जाते हैं तो हम देखते हैं अरे फलाना की बेटी जो है वो आईएएस है, फलाना डॉक्टर है, तो हम अपनी बच्चियों को मोटिवेट करते हैं कि आप भी बनिए। तो सोच का और जगह का थोड़ा फासला हो जाता है, लेकिन अभी भी सोच बदल रही है, सब अपनी बेटियों को पढ़ा रहे हैं।
मैं कहती हूँ अगर लड़कियाँ नौकरी भी नहीं कर रही तो एटलीस्ट वो अपने बच्चों को, अपने परिवार को बहुत अच्छे से अपब्रिंग कर रही हैं, तो वो बहुत अच्छी बात है।
संभाल रही हैं। बिल्कुल। समृद्धि जी, आप अब हम जन, आप एज ए सीनियर जर्नलिस्ट हैं तो उसी के रिगार्डिंग भी बात करें। क्या बचपन से आपका सपना था कि मुझे एज ए पत्रकारिता में ही अपना प्रोफेशन, इसे एज ए प्रोफेशन लेना है, या सोच कुछ और थी पर मिला कुछ और?
नहीं जी, आ, मेरा तो था ही, क्योंकि मैं I was a very good in you know extra curriculum and all, तो मैं पत्रकारिता में मेरे को बड़ा शौक था, लेकिन क्योंकि एक कायस्थ बैकग्राउंड से बिलोंग करते थे तो पेरेंट्स ये चाहते थे या तो मेडिकल में जाएं या फिर ये इंजीनियरिंग करें, but I was very dedicated girl. जब दिमाग में ठान लिया फिर मैं उसको नहीं करती थी। तो मैं by God grace I am I was blessed to a father as a मतलब मेरे फादर हैं वो मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं, तो उनके उन्होंने मेरे को बहुत सपोर्ट किया। एंड टुडे मतलब मैंने अपना journalism, bachelor and masters in journalism अपना क्षेत्र में भी अच्छा करा। और पहले ब्रांड्स में भी काम करते थे तो कभी कभार होता था कि आप सुबह से शाम मेहनत करके आई हैं आपकी न्यूज़ नहीं ला, लाई जाती। Then I started my own journey, अपनी कंपनी खोली, अपना न्यूज़ चैनल खोला। तो जितने लोग मुझे जानते हैं वो जानते हैं कि बड़े हार्ड वर्किंग वे से इस लेवल पे पहुंची हूँ, तो ये सबसे अच्छी बात है।
आ, आपने कहा कि मुझे अपना चैनल मुझे खोलना पड़ा।
हाँ।
कहीं ना कहीं मानते हैं ना, आज जर्नलिज्म की लाइन में भी काफ़ी सारी बाधाएं आती हैं, हम पूरी तरह से यानी कि सच को नहीं दिखा पाते हैं, हमारे ऊपर ब्यूरोक्रेट्स का प्रेशर आ जाता है, हमारे ऊपर कहीं ना कहीं सियासी लोगों का प्रेशर आ जाता है, खास करके एक महिला पत्रकार होने के नाते किस तरह से उन सारी चीज़ों को आपने हैंडल किया और हैंडल कर भी रही हैं?
मेरे को कभी प्रॉब्लम नहीं आई। I was very clear in my mindset, मेरे विजन्स बहुत क्लियर थे और आज तक क्लियर है। मैं बहुत फ्री भी हूँ, मैं मुझे पता है जो सही है उसके लिए मैं खड़ी रहती हूँ। तो मुझे लगता है कि मैं किसी से डरूँ, मुझे देख के मुझे लगता है सामने वाला जरूर डर जाता होगा कि यार ये मैडम जो है वो अपने माइंडसेट और अपना विजन और अपना थॉट प्रोसेस बहुत ही कॉन्फिडेंटली लेके चलती हैं, तो इनके साथ ना हम आर्ग्यू कर सकते हैं और जिन तथ्यों पे मैं बात करती हूँ उन तथ्यों को वो लोग निगलेक्ट नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
क्योंकि मैं एक अच्छी फैमिली से भी बिलोंग करती थी तो कभी मेरे पास प्रेशर नहीं था कि that you have to run my family. मुझे लगता है वो भी एक बहुत बड़ी इशू है।
बिल्कुल।
तो समाज में सुधार तो होता ही है, पर अच्छे पुरुष भी हैं जो महिलाओं को आगे बढ़ाते हैं। जैसे मेरे परिवार से मेरे फादर साहब, मेरे ब्रदर, मेरे हस्बैंड भी हैं, मेरे फादर इन लॉ भी हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, परिवार का बहुत, बिल्कुल बिल्कुल।
अब जो भी मेरे परिवार के लोग हैं वो सब चाहते हैं कि हम आगे बढ़े, महिलाएं आगे बढ़े। तो I think ये तो भगवान का thank you करना चाहिए कि मैं इसी ऐसे परिवार से बिलोंग हुई। ऐसा नहीं कि माँ ने चेक करा के मुझे मार दिया होता कि नहीं वाई she is born. तो मतलब मैं इस चीज़ को सोचती हूँ और ना मैं उन महिलाओं को सपोर्ट करती हूँ जो पहले ही बच्चियों को कोख में मार देती हैं, भ्रूण हत्या करती हैं। मैं उनको बिल्कुल भी आगे भी किसी भी लड़की को कहूंगी कि आप में बहुत हिम्मत है, बहुत जज्बा है, बस उसको पहचानो। आप कॉन्फिडेंस लेवल दबाया जाता है, आप उसको समझो कि आपका क्या है। बदतमीजी करने को नहीं कह रही, बट आप जो सही हैं उस सही के लिए अच्छे से खड़े होइए, पॉजिटिवली खड़े होइए, नेगेटिवली नहीं।
जी बिल्कुल।
यही मैं कहना चाहती हूँ।
कितना चैलेंजिंग रहता है ये हमारा जो जर्नलिज्म है या हमारा ये प्रोफेशन है, कितना चैलेंजिंग है, चाहे एक पुरुष हो चाहे एक महिला हो उसके लिए। और आज के दौर में आप भी भली भांति जानते हैं Delhi दिल वालों की, जहाँ से आप हैं और हम जम्मू से हैं, किस तरह की यानी कि आज के दौर में चैलेंजिंग है ये प्रोफेशन?
I think challenging तो है प्रोफेशन, बट uh, मैंने आपको जैसे पहले अभी बोला कि आपका विजन बहुत क्लियर होना चाहिए।
आप तथ्यों में बात करते हैं तो आपको कोई निगलेक्ट नहीं कर सकता। सेकेंडली जिनसे आप इंटरेक्ट कर रहे हैं, मान लीजिए जिन जो भी अधिकारी हैं, जो भी ब्यूरोक्रेट्स हैं, कुछ भी हैं, end of the day they are human beings.
बिल्कुल।
वो चोला सिर्फ चेयर पे लेके बैठते हैं, बट जब वो बाहर निकल के आते हैं, they are human being, उनका भी परिवार है, उनका भी बच्चे हैं, तो कहीं ना कहीं वो कनेक्ट करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि आपको कि साइकोलॉजी सामने वाले की पत्रकारिता में बहुत ज़रूरी है कि सामने वाले की साइकोलॉजी को अंडरस्टैंड करें कि सामने वाला क्या कहना चाहता है, क्या करना चाहता है, और वो कुछ अगर ऐसा बोल भी रहा है तो उसके पीछे उसका माइंडसेट क्या है।
बिल्कुल। साइकोलॉजी बिल्कुल। एब्सोल्युटली। माइंडसेट क्या है, बिल्कुल।
वंस आप क्लियर हो जाते हैं, इसलिए मैं कहती हूँ कि आपको विजन बहुत क्लियर रखना पड़ता है पत्रकारिता में, आपको बहुत हार्ड वर्किंग होना पड़ता है, एट द सेम टाइम आप बहुत कॉन्फिडेंट होते हैं, डर नहीं होना होता, जान माल का खतरा नहीं होता कहीं भी।
बिल्कुल।
हमें तो मतलब मुझे ये पता है कि मैं कहीं भी चल रही हूँ या कहीं भी है तो मुझे नहीं लगता कि ये मतलब मेलहुड और फीमेलहुड में मैं बिल्कुल भी वो उस चीज़ में बिल्कुल भी कंपैरिजन नहीं करती। मुझे पता है कि end of the day he is a human being, तो कहीं ना कहीं ह्यूमन बीइंग है तो वो उस चीज़ को समझेगा।
बिल्कुल एब्सोल्युटली। जी जी।
पर मुझे तो लाइफ में बहुत अच्छे लोग मिले हैं, मैं थैंक यू करना चाहती हूँ, मुझे बहुत अच्छे लोग मिले, मुझे ऐसा सामना नहीं करना पड़ा। लेकिन अगर किसी महिला ने कुछ सामना करे तो हम उसके साथ आके खड़े हुए थे और आगे भी खड़े होएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। महिलाओं को सक्षम करने की बात की जाए, महिला हो भी रही हैं, पर आज भी हम 21वीं सदी में, पर जिस तरह से आप देख रहे हैं भ्रूण हत्या हो रही है, जम्मू में तो हमने कई सारी ऐसी स्टोरी जनता के सामने रहे, क्योंकि कहीं ना कहीं एक माँ जो जिसने 9 महीने अपने बच्चे को कोख में रखा, किस तरह से वो महिला, वो भी तो महिला है ना, जो सोचती है कभी बच्चों की जो छोटे छोटे बच्चों, नवजात शिशु की डेड बॉडीज कभी नाली में मिलती है, कभी डस्टबिन में मिलती है, कभी मिट्टी में दबाया होता है।
हाँ।
तो इस तरह की चीज़ें आज भी समाज में हैं, जहां हमें बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा तो लगा रहे हैं, बेटियां पढ़ भी रही हैं और आगे जा भी रही हैं, पर समाज में ऐसे लोग भी हैं, आज भी ऐसा कुछ तबका जो बेटियों को बोझ समझता, उनके लिए आप क्या कहेंगे?
देखिए, मैं ये चीज़ तो अच्छी है नहीं कि किसी की जान की को मार के आप जो है वो घर का चिराग उत्पन्न करें, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। मैंने अच्छे अच्छे चिरागों को भी देखा है जो बुझ, बुझते हुए, ढंग से बुझते हुए, क्योंकि उनके कर्म ही ऐसे थे कि गलत काम करके बेटियों को मार के और बेटा पैदा करती हैं और फिर वो सोचते हैं कि हमारा कुलदीपक आ गया और हमारे घर को उजाला करेगा, तो ये दैट इज अ नॉन।
बिल्कुल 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 एब्सोल्युटली
लेकिन एक चीज़ आपको ये भी समझनी पड़ेगी, the other side, see media में we always understand the there are two sides of the coin.
बिल्कुल कॉइन साहब बिल्कुल।
तो आप ये समझिए कि what are the factors which is जो प्रमोट कर रहे हैं इन सब चीज़ों को, कि भ्रूण हत्या को प्रमोट कर रहे हैं।
हम्म
आप फैक्टर्स क्या क्या है? पहला फैक्टर भाई सिक्योरिटी नहीं है महिला की। अगर आप और मैं भी रात के 12 बजे 2 बजे रात में निकलते हैं तो कहीं ना कहीं हम भी सोचेंगे हमारी सुरक्षा नहीं है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
उसके बाद कि हमारे पास अपॉर्चुनिटीज कित, कितनी है, शादी का प्रेशर, समाज का प्रेशर, ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं। सबसे बड़ा प्रेशर है सिक्योरिटी का।
बिल्कुल।
अगर आपका आपने एक ऐसा देश बना के दे दिया जहां पे महिलाएं फ्रीली 24 घंटे में कभी भी जा सकती हैं, कोई भी पुरुष हो या कोई भी और आदमी हो, वो गलत नज़र से बच्चों को, महिलाओं को नहीं देखेगा। फिर कभी कभार क्वेश्चन आ जाता है कि अरे वो कपड़े पहन के ऐसे निकलती हैं, तो भैया चार चार पाँच पाँच साल के बच्चों का तुम काय को रेप करते हो?
बिल्कुल।
सोचने वाली बात है। और इससे क्या मिलता है? तो ये मानसिकता है इस मानसिकता को चेंज करना, आप कितनी सिक्योरिटी, कितने फोर्सेस लगा दो, लेकिन ये थॉट प्रोसेस जब तक चेंज नहीं होगा तब तक ये देश में
बिल्कुल। थॉट बिल्कुल। अभी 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 हाल ही में समृद्धि जी जो घटना हुई है जिसने पूरे देश को दहला कर रख दिया, मणिपुर की घटना, राजस्थान की घटना, कई सारी ऐसी घटना सामने खड़ी होती है कि जिस समाज में, जिस देश में प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि महिलाओं की सुरक्षा के लिए कानून कड़े बनाए गए हैं, उनके लिए काफ़ी सारी स्कीम्स भी लाई गई, उसके बावजूद इस तरह की घटना होना कहाँ पर कमी है?
कमी तो लॉ एंड ऑर्डर में ही है और कोई कमी नहीं है। और लॉ एंड ऑर्डर से ज़्यादा तो मैं कहती हूँ हम आदमियों को हैं, मतलब मान लीजिए आपका भी कोई बच्चा है, मान लीजिए बेटा है, तो आप उसको कैसे संस्कार दे रही हैं?
बिल्कुल।
अगर कोई बेटा किसी लड़की के साथ, बाहर वाले किसी के साथ या किसी बुजुर्ग के साथ भी बदतमीजी करता है तो उसके संस्कार बताते हैं कि उसको अपने माता पिता से किस तरीके के संस्कार मिले हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
तो जो बच्चा सीखता है वो आगे करता है, वो बड़ा होता जाता है और उसका दिमाग होता जाता है।
बिल्कुल
फिर जैसी घर में बेटा पैदा होता है तो उसको कुलदीपक की तरीके से उसको उपाधि दे दी जाती है, उपाधि दे दी जाती है तो वो अपने आप को खुदा समझने लगता है, उसे लगता है ये सब तो मेरे नीचे कुचले लोग हैं।
बिल्कुल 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 एब्सोल्युटली बिल्कुल बिल्कुल
तो घर में ऐसा नहीं है, लड़कों को दी भी जाती है। जैसे मैं अपने परिवार में बोलूँ, महिलाओं को आगे बढ़ाने का जो है थॉट प्रोसेस उनके पेरेंट्स से मैं हो सकता है मेरे फादर को उनकी मदर ने दिया हो और आ, मेरे ना, नाना ने बहुत प्रमोट किया हो, तो मेरी मम्मी, मेरी नानी सब बहुत अच्छी गवर्नमेंट जॉब्स में थे।
बिल्कुल बिल्कुल
मेरे हस्बैंड बहुत अच्छे हैं, हमें आगे बढ़ाते हैं, जहाँ जहाँ ज़रूरत होती है मैं आगे चलती हूँ, मेरे से आगे वो चलते हैं और बल्कि मुझसे भी कहते हैं कि आप आगे बढ़िए, तो उनके माता पिता ने उनको अच्छी शिक्षा दी होगी।
बिल्कुल संस्कार दिए बिल्कुल
तो मैं सारे माँ बापों से यही कहना चाहती हूँ, चाहे आपके बच्चा चार साल का है, चाहे दो साल का है, चाहे पचास साल का है, उनको महिलाओं की रिस्पेक्ट कराइए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
सिर्फ नवरात्रों में माता रानी की रिस्पेक्ट मत करिए कि जय माता दी करने से कुछ नहीं होगा।
बिल्कुल
और ये जो आपने भ्रूण हत्या करके जो पाप कर रहे हैं, इसका भुगतान आपको आगे आने वाले समय में मिल जाएगा।
बिल्कुल। एक महिला का कितना योगदान है एक महिला को आत्मसम्मान दिलाने में, उसको सम्मान करने में?
आई थिंक मुझे लगता है कि आत्मसम्मान तब आ जाता है लड़कियों में जब फाइनेंशियल सिक्योरिटी हो जाती है, है ना। जब ट्रिपल तलाक का इशू था तो उन्होंने कहा ठीक है ये कर लेंगे, लेकिन फाइनेंशियल सिक्योरिटी क्या है? आपने शादी करी, आपको घर संभालने के लिए बोल दिया कि नहीं घर काम नहीं करवाएंगे, आप घर संभालिए, लुक आफ्टर योर किड्स, तो आपका सेल्फ रिस्पेक्ट कहाँ है?
बिल्कुल
आप एक एक रुपए के लिए सामने वाले के मोहताज हैं, चार बातें आपको सुननी पड़ती हैं।
बिल्कुल हाँ बिल्कुल
तो आई थिंक हर महिला, और आजकल मैं इतनी महिलाओं को आगे ला रही हूँ, मैं उन्नीस तारीख को गाजियाबाद है उत्तर प्रदेश में, वहाँ पे तीज महोत्सव बना रहे हैं, बहुत बड़ा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। उसमें वो वो महिलाओं को मैं लेकर आई हूँ जो घर से ही छोटे छोटे प्रोग्राम्स, छोटे छोटे काम, छोटे छोटे बिजनेस कर रही हैं और अपनी इकोनॉमी को सपोर्ट कर रही हैं। तो आई थिंक ये भी बहुत बड़ी चीज़ है। तो आपको ऐसी महिलाओं को ढूंढना चाहिए और औरों को प्रोत्साहित करना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल
तो फाइनेंशियल सिक्योरिटी देखिए मस्ट है किसी भी महिला के लिए, चाहे मेरी बेटियां हैं, अगर फाइनेंशियली सिक्योर्ड है तो मुझे पता है कि वो अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बूस्ट है।
जी बहुत बढ़िया मैम, ये जो बेसिक रीजन है यही है मैम, कहीं ना कहीं उनका मोरल जो डाउन होता महिलाओं को इसी वजह से कि उन्हें जी
अच्छा, माता पिता भी कब तक ध्यान रखेंगे? मान लीजिए मैं भी अपने पेरेंट्स के पास जाती हूँ, कब तक देखेंगे? उनका सबका ये माइंडसेट है अरे शादी हो गई अब करिए, लेकिन मेरे के हिसाब से आप घर में भी सक्षम हो सकती है।
बिल्कुल, पर महिला को अब खुद सक्षम होना होगा।
ऐसा नहीं है कि आपके हस्बैंड छोटा घर में घर में भी बहुत लोग काम कर रहे हैं, कढ़ाई कर रहे हैं, बुनाई कर रहे हैं, सिलाई कर रहे हैं, कुछ भी।
बिल्कुल, छोटा स्टार्टअप करके, बिल्कुल
आजकल तो ऑनलाइन इतना पोर्टल्स चल रहे हैं, उस पर बेच रहे हैं, प्रोडक्ट्स खरीद रहे हैं, बेच रहे हैं और स्टॉक एक्सचेंज है, आप घर में बैठ बैठ के बहुत काम कर सकते हैं। आपको ज़रूरत नहीं है कि आपको बाहर ही निकलना पड़ेगा, आप बच्चों को छोड़ना ही पड़ेगा तो आपका काम हो सकता है। मैं तो बहुत ऐसी महिलाओं को जानती हूँ और उनको प्रोत्साहित कर रहे हैं हम। एक उन्नीस तारीख को हम बहुत बड़ा प्रोग्राम कर रहे हैं, उन वो सारी महिलाएं एक प्लेटफॉर्म पे आ रही हैं। तो ये तो समाज के लिए, देश के नेताओं के लिए बहुत बड़ी चीज़ है।
बिल्कुल, धन्यवाद Samridhi Bhatnagar. ये थी हमारे साथ Delhi से Samridhi Bhatnagar जी। बड़े प्यारे और अच्छे अल्फाजों में काफी सारी बातें इन्होंने आप तक कह दी कि एक मेन रीजन जो रहता है जिससे महिलाओं का मोरल डाउन होता है वो है सिक्योरिटी ना होना, सिक्योरिटी रीजन की वजह से, यानी फाइनेंशियल सिक्योरिटी ना होने की वजह से। उसी के चलते चाहे भले ही आप किसी भी परिवार से हो, रसूखदार परिवार से हो, और महिला को खुद पर यानी कि खुद उसे सक्षम होना बहुत ही अनिवार्य है। जब तक हम समाज में इस तरह की चीज़ों को नहीं लाएंगे, समाज क्या बदलेगा जब हम अपनी सोच को नहीं बदलेंगे। देखिए भटनागर जी को, ये जो Samridhi Bhatnagar जी खुद अच्छे परिवार से, उसके बावजूद आज इन्होंने अपनी मेहनत से अपना मुकाम पाया और अपने साथ साथ दूसरों को, दूसरी महिलाओं को भी एक प्लेटफॉर्म प्रदान किया। हम उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपकी क्या राय है कि आपने ज़रूर कमेंट बॉक्स में दीजिए, उस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।